Hello friends, मैं ना विक्की और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो गाइज आज का टॉपिक ये है कि आप अपने oppo reno 2 के touch sound को कैसे Enable कर सकते हैं, इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो इस Video को शुरू से एंड तक देखना ताकि जो आपको सभी स्टेप्स अच्छे से समझ आ जाए। तो चलिए इस Video को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जो आपको मेरी नई नई Video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए इस Video को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे मैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन पे आ गया हूँ। इसके बाद आपको करना क्या है, अपना सेटिंग ऐप ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको यहाँ पे साउंड एज वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना और आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे टच साउंड्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपको इस पे क्लिक करके इसे Enable कर देना है और आपके oppo reno 2 में touch sound यहाँ पे Enable हो चुका है। कहीं आपको इसे डिसेबल करना है तो आपको फिर से उसी पे क्लिक करना है और आपका यहाँ पे डिसेबल हो जाएगा। सो गाइस, इसी तरह आप अपने oppo reno 2 में touch sound को Enable या डिसेबल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये Video अच्छी लगी होगी। Video अच्छी लगे तो प्लीज़ Video को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और प्रेस कर लेना। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।